तो यहाँ पे हमने क्या लिख लिया कि k two k plus seven is less than k plus three का होल स्क्वायर ठीक है, ये हमारा क्या हो गया? इंडक्शन एजम्पशन क्लियर है? यहाँ तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब बच्चों आ जाओ स्टेप नंबर थ्री में। Fifty eight fifty nine this is fifty nine step number three इसमें क्या है कि जैसे तुम ऐसे देखो, यहाँ पे हमारे पास आ गया, अब स्टेप नंबर थ्री में क्या करेंगे? हमें क्या प्रूव करना है कि P of k plus one is true तो P of k plus one को हमें ट्रू दिखाना है। तो उसके लिए क्या कर सकते हैं? P of k plus one है क्या? जैसे पहले तुम इसको ऐसे देखो, यहाँ हमारे पास क्या आ रहा है, इसको ऐसे देखो, ये हमारे पास आ रहा है ना P of k P of k क्या है? Two k plus seven is less than k plus three whole square, ऐसे आ रहा है, ठीक है। तो हमें क्या दिखाना है कि k plus one this is true also for k plus one. तो इसका मतलब हमें क्या प्रूफ करना है, हमें पी के प्लस वन, तो पी के प्लस वन क्या होगा, टू के प्लस वन, के की जगह के प्लस वन डाला, plus seven is less than, यहाँ भी के की जगह k plus one plus three whole square, मतलब यही आ रहा है ना हमें पी के प्लस वन, ये हमें प्रूव करना है। और इसको तुम क्या लिख सकते हो, two k plus two plus seven is nine is less than k plus four का होल स्क्वायर। मेरी बात को समझ रहे हो क्या बोल रहा हूँ? ये और ये तो एक ही चीज लिखा है ना, ये दोनों एक चीज। हमें इसके हेल्प से क्या प्रूव करना है, ये प्रूव करना है। बात आ रही है समझ में? ऐसा लिखने से बेनिफिट क्या हो गया कि हमें आइडिया लग गया कि हम इसको सॉल्व कैसे आगे प्रोसेस करेंगे। हमें क्या गिवन है, ये पी के, और हमें क्या प्रूव करना है ये। तो यहाँ पे हमें दिख क्या रहा है कि पी के में अगर मैं टू, इसको देखो और इसको देखो, अगर मैं पी के में टू ऐड कर दूँ तो पी के प्लस वन का लेफ्ट हैंड साइड आ जाएगा। तो अगर यहाँ मैंने टू ऐड किया ना तो पी के प्लस वन का लेफ्ट हैंड साइड आ जाएगा, तो फिर पी के प्लस वन का ये राइट हैंड साइड भी आ जाएगा। देख लो कैसे, यहाँ से हमें आइडिया मिल गया ना, इसको ब्रैकेट ऐसे लिखने से। यहाँ पे अगर मैंने रफ में इसको लिख लिया ना, ये तो पी के ऑलरेडी लिखा हुआ है, इसको अगर मैंने रफ में लिख के देख लिया कि हमें क्या प्रूव करना है तो मुझे आइडिया लग गया कि अच्छा two k plus seven less than k plus three का होल स्क्वायर, ये तो हमने अज्यूम किया है और हमें ये प्रूव करना है। इसका मतलब क्या है कि पी के में ना मैं लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड दोनों जगह क्या करूं, टू ऐड करूं। तो टू ऐड करने से क्या होगा, पी के प्लस वन का लेफ्ट हैंड साइड आ जाएगा, तो फिर राइट हैंड साइड भी आ जाएगा। ठीक है, तो अब देखो स्टेप थ्री में हमने क्या किया, जो पी के हमारे पास गिवन है ना, पी के क्या गिवन है, two k plus seven is less than k plus three का होल स्क्वायर, यही है ना पी के गिवन। ठीक है, इसमें हमने क्या किया, दोनों साइड टू ऐड कर दिया, तो ये क्या हो गया, two k plus seven plus two less than, ये क्या हो गया, के प्लस थ्री का होल स्क्वायर प्लस टू। अब इसको क्या लिख सकते हैं, k square plus six k plus nine plus two.
तो ये क्या हो गया? टू के प्लस नाइन, ये तो हो गया टू के प्लस नाइन, ये क्या हो गया? K square plus six k plus eleven. और हमें क्या चाहिए? हमें चाहिए के प्लस, हमें चाहिए के प्लस फोर का होल स्क्वायर चाहिए। हमें क्या चाहिए? के प्लस फोर का होल स्क्वायर। और के प्लस फोर का होल स्क्वायर क्या है? के स्क्वायर प्लस एट के, ठीक है, प्लस सिक्सटीन। अगर राइट हैंड साइड में हमें, बात को समझ रहे हो ना, अगर राइट हैंड साइड में हमें k square plus eight k plus sixteen मिल जाए तो फिर क्या होगा? ये प्रूफ हो जाएगा, और ये प्रूफ होगा तो क्वेश्चन ही सॉल्व हो गया। हमें राइट हैंड साइड में क्या मिला भाई? K square plus six k plus eleven हमें मिला राइट हैंड साइड में k square plus six k plus eleven, ये मिला हमें राइट हैंड साइड में। और हमें राइट हैंड साइड में क्या चाहिए? K square plus eight k plus sixteen. तो इसका मतलब कमी कितने की है? टू के प्लस फाइव की कमी है, ठीक है। अगर मैं इसमें टू के प्लस फाइव ऐड कर दूं तो आ जाएगा ना k square plus eight k plus sixteen, और ये अगर आ गया तो फिर के प्लस फोर का होल स्क्वायर आ जाएगा। लेफ्ट हैंड साइड तो ऑलरेडी आ चुका है, तो फिर हमारा क्या हो जाएगा? क्वेश्चन प्रूफ हो जाएगा। तो अब तुम मेरी बात को ध्यान से देखो, ये जो क्वांटिटी है ना जो राइट हैंड साइड में लिखा है, ये लेफ्ट हैंड साइड से क्या है? ग्रेटर है, है ना, ग्रेटर। तो अगर मैं ग्रेटर में कोई पॉजिटिव नंबर ऐड करूं तब भी वो ग्रेटर होगा। अगर मैं ग्रेटर में पॉजिटिव नंबर, अगर मैं बोलूं five is greater than three, five में मैं, मैं टू और ऐड कर दूं तो seven is greater than three, ठीक है। अगर मैं फाइव में टेन ऐड कर दूं तो fifteen is greater than three. तो अगर ग्रेटर में हमने पॉजिटिव ऐड किया ना तो वो ग्रेटर होगा, बट अगर स्मॉलर में पॉजिटिव ऐड करेंगे तो फिर हम कुछ नहीं कह सकते, वो स्मॉलर भी रह सकता है, ग्रेटर भी हो सकता है। बट अगर हमने, ये तो हमारा ग्रेटर है, इसमें हमने क्या किया कि टू के, के हमारा क्या है? नेचुरल नंबर है, के हमारा नेचुरल नंबर है, तो फिर टू के क्या हमारा, टू के भी नेचुरल नंबर है। किसी भी नेचुरल नंबर को टू से मल्टीप्लाई करोगे तो वो भी नेचुरल नंबर होगा। टू के प्लस फाइव भी हमारा नेचुरल नंबर होगा, ये भी क्या होगा हमारा नेचुरल नंबर होगा। तो हमने क्या किया, अपने मर्जी से, मर्जी से तो नहीं, but two k plus five बनाने के लिए ऐड कर दिया इसमें। तो अभी भी इनइक्वालिटी मेंटेन है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, because तुम ऐसे देख लो, अगर इसको और लिखना चाहते हो तो तुम ऐसे लिख लो, टू के प्लस नाइन से क्या है ग्रेटर, ग्रेटर है k square plus six k plus eleven, और k square plus six k plus eleven से क्या ग्रेटर है, k square plus six k plus eleven plus two k plus five, ये ग्रेटर है। इससे ये बड़ा है और इससे भी ये बड़ा है, इसका मतलब ये जो होगा अभी भी इससे बड़ा होगा। ये तो सिंपल लॉजिक है जिसको हम कहते हैं डिडक्टिव रीजनिंग। ये लेस देन क्या हो जाएगा, इसको हम क्या लिखेंगे, k square plus eight k plus sixteen, ठीक है। अब ये किसके इक्वल हो गया, के प्लस फोर के होल स्क्वायर के। तो यहां से हमें क्या मिल गया, two k plus nine is greater than k plus four का होल स्क्वायर हो गया। ये क्या हमारा पी के प्लस वन है, This implies that pk plus 1 is true. Hence by PMI, Pn is true for all n belongs to natural number. End of the chapter. हमने एनसीईआरटी के इस चैप्टर के एक एक क्वेश्चन सॉल्व किए, ठीक है। <clears throat> और इसके बाद जो हमारा नेक्स्ट चैप्टर होगा वो होगा कॉम्प्लेक्स नंबर। जैसे हमने इस चैप्टर में किया है ना, जितने एग्जाम्पल्स किए एनसीईआरटी के सारे एग्जाम्पल्स किए, फिर हमने क्या किया उसके एक्सरसाइज के सारे क्वेश्चंस किए। सेम लाइन पे हम लोग क्या करेंगे, कॉम्प्लेक्स नंबर के जितनी भी एग्जाम्पल्स और जितनी भी एक्सरसाइज है वन बाय वन सारे क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, ठीक है। ओके।